Dear students, आज की वीडियो में हम IUPAC NEMS की study करें IUPAC International Union of Pure and Applied Chemistry International Union of Pure and Applied Chemistry यह IUPAC का full form है अब देखिए जब हम लोग IUPAC NEMS की शिरुवार करते हैं तो सबसे पहले हमें वर्ड रूट का नौलेज होना ज़रूरी है देखिए आपकी मोबाइल स्क्रीन पर यहां वर्ड रूट बताए गए है अगर मालो कारवन वन है तो उसे हम मैथ कारवन 2 है तो 8, कारवन 3 है तो प्रोब, कारवन 4 है तो ब्यूट, कारवन 5 है तो पैंट, कारवन 6 है तो उसको हम हेक्स कहते हैं यह देखिए कारवन 6 है अगर कारवन वहाँ 7 है तो उसे हम हैप्ट, 8 को ओक्ट, 9 को नौन, 10 को डेक, C11 को अंडेक और C12 को हम लोग बोलते हैं डो डेक C12 को हम कहते हैं डो डेक, तो यहाँ पर आपको बस यही है कि यह वर्ड रूट, नौलेज होना बहुत ज़रूरी है तो फिर से देखिए C1 पर मेच, C2 पर एच, C3 पर प्रोप, C4 पर ब्यूट, C5 पर पैंट, C6 पर हैग्ज, C7 पर हैप्ट, C8 पर ओक्ट, C9 पर नौन, C10 पर डेक, C11 पर अंडेक और C12 पर डोडेक तो यह है वर्ड रूट और वर्ड रूट का नौलेज आपको होना जरूरी है चलिए अब हम हम बात करते हैं IUPAC naming यहने की organic compounds की हम IUPAC naming को सीखते हैं देखिए किसी भी organic compound के जब आप IUPAC naming को करते हैं तो उसका सबसे पहला जो rule होता है ना first rule जो होता है वो होता है longest chain rule अब यह longest chain rule का meaning क्या होता है तो सुनिए किसी भी organic compound में जो भी आपको carbon की chain दी हुई है उसमें हम longest carbon chain choose करते हैं अब देखिए इस example को 1,2,3,4,5 अगर हम state जाते हैं तो 1,2,3,4,5 हमको 5 carbon मिलते हैं अब अगर हम ऐसे चलते हैं 1,2,3,4,5,6 तो देखिए ऐसे में हमको ज्यादा carbon मिल रहा है देखिए कैसे एक बाप फिर से देखिए like this यह देखिए this and this and this इस तरह तो अगर हम इस तरह चलें तो यह देखिए यहाँ पर हमको 6 carbon मिल रहे हैं और अगर हम state चलते हैं 1,2,3,4,5 तो यहाँ पर हमको 5 carbon मिल रहे हैं अगर हम ऐसे चलते हैं 1,2,3,4 तो यहाँ पर हमको 4 ही मिल रहे हैं तो natural है कि हम इस carbon chain को choose करेंगे जिसको मैंने इसको line को line से इसको indicate कर गए यह देखिए like this अब सुनिए जिस carbon chain को हम choose करते हैं select करते हैं उसको हम principal chain यह देखिए यह principal chain कहते हैं और इसी को हम parent chain parent chain भी कह सकते हैं अब those carbon atom which are not included in this longest chain in this chain is called substituent इसको हम लोग कहेंगे यहाँ पर यह है substituent यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह देखिए फिर से देखिए प्लीज यहने कि जो भी आपको और नी compound दिया जाता है उसमें आप longest carbon chain चूज करते हैं जिस longest carbon chain को आप चूज करते हैं उसको हम principal chain या फिर parent chain कहते हैं और वो carbon atom यह देखिए वो carbon atom जो इस longest chain में include नहीं है उसको हम लोग बोलते हैं substitute ठीक है या फिर आप branched भी बोल सकते हैं ठीक है तो यह समझ आया आपको फिर हम आगे चलते हैं देखिए next example है हमारे सामने देखिए इस example को अगर हम देखते हैं तो हमें हर तरफ से same length के chain मिलती है मतलब वो chain हर तरफ से उसमें same number of carbon atom होत 123456 123456 123456 123456 देख रहे हैं तो कहने का मतलब यहां पर यह है कि इस type के जो organic compound होते हैं जिसमें हमको same length की एक से ज्यादा carbon chain नजर आती है तो हम हमेशा उस carbon chain को choose करते हैं जिसमें substituent जादा हो है अब कैसे substituent जादा हो अगर माद लो में Straight Chain को choose करता हो देखें यहां पर यह मैंने Straight Chain को choose किया Like this यह देखिए यहां पर ये तो अगर मैं Straight Chain को choose कर रहा हूँ तो यह तो हो जाएगी ! parent chain जिसको आपने कहा principal chain लेकिन यहाँ अगर आप यहाँ से देखें कि यहाँ डो substitute नजर आ रहा है आपको एक तो CS3 और दूसरा CH2 CS3 है ना इसी लिए हमने इस longest carbon chain को choose किया अगर आपको दिमाग में चाज़ और चल रही थी कि अगर हम इसको ऐसे choose करते हैं 1,2,3,4,5,6 तो ठीक है अगर आप इसको ऐसे choose करते तो आपको यहाँ पर सिर्फ देखें डियर एक ही substitute मिलता जिसको मैंने cover कर दिया अब आप इतना देखें यहाँ पर आपको के मिलता सिर्फ एक ही substitute मिलता ठीक है इसलिए हम इसको choose नहीं करेंगे अब आप दिमाग में बात रखिए कि same length की अगर एक से ज्यादा आपको chain नजर आती है तो आप हमेशा उस carbon chain को choose करेंगे जिसमें substitute ज्यादा हो यह देखिए जिसमें substitute क्या डियर है यह देखिए यहाँ पर क्या है यह ज्यादा है ऐसे करने पर substitute क्या नजर आ रहा है आपको single नजर आ रहा है इसलिए आप किस chain को choose करेंगे डियर जिसमें ज्यादा substitute है यानि की यह वाली ठीक चलिए तो यह आपको longest chain rule समझ आ गया ठीक है चलिए हम आगे चलते है अब हम next rule हम पढ़ रहे हैं यहाँ पर इसे हम कहते हैं lowest number rule अब देखिए यहाँ पर यह जो lowest number rule है इसमें क्या होता है कि हम जो carbon chain होती है longest carbon chain जो होती है पहले उसे choose कर लेते हैं अब देखिए कैसे 1, 2, 3, 4 यहने आपने इसको ऐसे choose कर लिया ठीक है यह देखिए अब यहाँ पर एक ही बात है कि यह जो substituent है CS3 इस तरफ से या फिर इस तरफ से किस तरफ से पास नजर आएगा तो आपको नजर आ रहा है कि अगर हम इदर से चलते हैं तो यह second number carbon पर हमें यह CS3 नजर आएगा और हम इदर से चलते हैं 123 तो यह third number पर नजर आएगा तो यहाँ पर बस यही समझने है आपको क्या कि जो substituent जिस तरफ से nearer हो पास हो हम उस तरफ से क्या करते हैं उसको visit देते हैं तो हम visit कहां से देंगे इदर से यह देखिए there is a one there is a two there is a three and there is a four यह हमारी chain हो गई अब इसमें आप एक चीज़ देखिए कि यह second number carbon से यह substituent यहने कि methyl radical लगा हुआ है तो यहाँ पर यह जो two है इसको हम लोग बोलते हैं locate number क्यों क्योंकि यह इस radical की location को बता रहा है ठीक है तो एक बात और कि जब भी आप IPC naming करते हैं तो सबसे पहले locate number को लिखते हैं देखिए हाँ locate number कितना two तो firstly you have to write two locate number के ज़स्ट बात आप hyphen लगाते हैं यह देखिए आपने hyphen लगाया फिर इस locate number two पर यह methyl radical लगा हुआ है तो आप अब आप लिखेंगे methyl अब टोटल number of carbon atom यहां देखिए कितने है फोर पर आपको पता है कि वर्ड रूट के बारे में आपको पता है कि अगर वहां four carbon atom होते हैं तो four को हम लोग बोलते है ब्यूटेन तो यहां पर हम लिखेंगे क्या ब्यूटेन यह लिख दिया तो यह देखिए इस compound की आयूपेसी naming हो गई हाँ आयूपेसी naming में एक बात का ध्यान रखिए कि first letter जो होता है वो capital होता है बागी सब क्या होता है small letter होता है ठीक है और इनके बीच में कोई gap नहीं आ ना चाहिए है ठीक चलिए अब देखिए क्या होता है अब हम next question की तरफ चलते हैं यहां पर इसमें हमें थोड़ा सा सीखने को मिलेगा देखिए इस ओगनी compound को अगर आप देखते हैं यहां पर तो पहले तो वही कि आपको longest chain चूज़ करना है तो देखिए यहां पर 1,2,3,4,5 आप यहांने कि इस chain को चूज़ करेंगे यहां पर यहां पर एक चीज़ देखिए आप कि जब एक से ज्यादा आप इन prefix का यूज़ करते हैं जो कि आपकी screen पर नज़र आ रहा है आपको अगर 2 है तो आप उसको die कहेंगे 3 है तो try कहेंगे 4 है तो tetra कहेंगे 5 है तो penta कहेंगे 6 है तो hexa कहेंगे 7 है तो hepta कहेंगे और 8 अगर हो तो उसे हम octa कहेंगे यह प्रिफिक्स आपको याद रखना पड़ेंगे यह प्रिफिक्स तभी use होते हैं जब एक से ज्यादा similar substituent carbon chain में present हो जैसे इस example में देखिए आप इस example में कि जो longest carbon chain है इसमें दो similar यह metalletical attached है ठीक है अब यहाँ पर एक बात आती है कि आप डिजिट किदर से देंगे अरे यह तो clear है यहाँ पर 123 यह 3 पर आ रहा है यह 12 यह 2 पर आ रहा है तो naturally nearer यह है भाई तो आप किदर से डिजिट देंगे इधर से चले शुरू करते तो यह तो हो गए longest carbon chain कितनी 5 ठीक है तो आपको पता है कि इसको हम लोग बोलते है क्या इसको हम लोग बोलते है parent chain यह और यहाँ पर यह जो radical आपको नज़र आ रहा है यह जो radical नज़र आ रहा है इसको हम लोग बोलते है subsequent और यह भी कौन अडिया है? Subjectuent ठीक है अब इस methyl radical का जो locate number हो कौन सा है? 2 और इस methyl radical का locate number कौन सा है? 3 तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी 2 and more than 2 locate number present हो तो locate number के बीच में आपको है ना कौमा का use करना है इस बात का जरूर ध्यान रखें है ना? फिक है? किसका use करना है? कौमा का जैसे मैं आपको बता देता हूँ देखिए 2 3 similar radical है तो हम लिखेंगे 2 कौमा 3 अब because यह दोनों similar है तो देखिए हम किसका use करेंगे? die तो 2 3 और यहां हो जाएगा die यह आइफन लगा ना मत भूलना 2 3 हाइफन die फिर यहां हो जाएगा methyl ठीक अब total number of carbon atom कितने है? 1 2 3 4 5 अब देखिए because यहां पर 5 है तो 5 में word root को मैंने कहा था कि हम बोलते हैं pentane ठीक है? तो अब इसका पूरा नाम क्या हो जाएगा dear? 2 3 dimethyl pentane यहां space नहीं है तो मैं यहां लिख देता हूँ ठीक है? तो अब इसका नाम क्या हो जाएगा? 2 3 dimethyl pentane ठीक तो यह थोड़ा सा clear हुआ होगा अब हम next rule की तरफ जा रहे हैं और next rule है हमारे पास lowest set of locan's rule यह देखिए यह जो आपको नजर आ रहा है lowest set of locan's rule तो मैं आपको एक बात बताओं पहले आप सबसे पहले इस example पर ध्यान दीजिए यह देखिए नजर आया आपको अब इस example में यह देखिए कि यहाँ पर 1, 2, 3, 3 number of carbon पर यह radical present है और यहाँ अगर हम चलें 1, 2 तो second number carbon पर यह radical है तो पस आपको यहाँ पर कोई rule लगाने की जरुद नहीं है नेचरल है कि यहाँ पर आप बस first carbon पर आपको difference देखना है यह देखिए यह थर पर है इधर करेंगे digit देंगे किदा से यहाँ इधर से चले देखिए that is a 1, that is a 2, that is a 3, that is a 4, that is a 5, that is a 6, that is a 7, that is a 8 यह 8 कर दिया आपने ठीक है तो यह हो गई हमारी locust यह longest carbon chain हो गई और local number यहाँ देखिए कौन कौन सा एक तो 2 है और एक 5 है और एक यह 6 है तो पहले हम लिखेंगे 2, 2,5,6 देखिए 2,5 and 6 अब विकोज यह 3 similar radical है तो इसका prefix आएगा try तो हमने लिखा है यहाँ पर try हाइफन के बाद के लिखा हमने try methyl यह लिख दिया हमने यहाँ पर methyl अब देखिए इसमें total number of carbon atom कितने है 8 और 8 को आपको पता है word root में क्या बोलते है octane तो dear देखिए हम यहाँ पर क्या लिख रहे है octane ठीक है यह यह लिख देखिए यह हो जाएगा octane यह complete naming dear इसकी हो गई अब हम next example पर चलते हैं यहाँ देखिए इधर से अगर हम चलते हैं तो second number carbon पर 2 radical है इधर से हम चलते हैं तो second number carbon पर 1 radical है तो naturally भाई किदर से चलोगे इधर से चलोगे ना 1,2,3,4,5,6 तो यह हम इधर से digit देंगे 1,2,3,4,5 और यह 6 ठीक है अब इसमें देखिए हैं यहाँ पर 2 पर radical है 2 पर radical है और यहाँ पर 5 पर radical है तो चलिए इसकी naming करते हैं 2,2,5 तो 2,2 और यह 5 और यहाँ पर आजागा क्या trimethyl क्यों जगा trimethyl अब total number of carbon atom कितने है 6 तो इसको कहेंगे हम क्या dear hexane यह देखिए अब बात यह आती है आपके दिमाग में चल रहा होगा कि सर आपने तो यहाँ लिखाया है lowest set of locan's rule यह लिखाया आपने यह और आप rule तो follow नहीं कर रहे हो तो करते ना भाई यह देखिए कर द आपको करना क्या पहले जरा ध्यान दो देखो आपको इस तरफ से भी एक बार digit देके देना है फिर एक बार इदर से digit देके देना है तो लोक केंट number का sum जिस तरफ से low आता है उसको हम लोक बोलते हैं correct ठीक है तो चलो शुरू करते हैं देखिए यह अगर मैं इदर से इस त 5 number पर है तो चलो मैं right की तरफ जा रहा हूं तो मैं लिख देता हूं RHS लिख दे RHS अब देखिए 2, 2 and 5 यह देखिए 2, 2 and 5 अब देखिए 5, 2, 7, 7, 2, 9 तो यहां पर digit आ रहा है 9 है ना अब मैं इदर से digit देके देखता हूं चलो देखते हैं 1, that is a 2, that is a 3, that is a 4, that is a 5 and that is a 6 ठीक है अब देखिए यहां पर 2 number पर radical है तो चलो भाई हम left side यहने left hand side की तरफ move कर रहा है अब इदर से चल रहा है हमने digit इदर से दिए 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो देखिए 2 पर radical है हमने लिख भिया अब देखिए 5 पर यह radical है 5 पर यह है तो हमने लिखा 5 प्लस 5 अब 5 और 5 कितने हो 10, 10 or 2, 12 यहां से कितना है रहा है 12 अब आप खुद देखिए हैं हाँ पर कि इनका lowest sum कौन सा है 9 है की 11 अरे भाई 9 होता है यह देखिए यह lowest sum तो इसलिए हम इसको क्या मानेंगे correct यह correct और यह wrong है इसलिए हमने क्या यह देखिए इस तरह से इसकी naming की ठीक है यह पूरी naming आप आपको पता है कैसे-कैसे करना है तो कहने का मतलब यह है कि हां दिया हुआ है lowest set of local rule follow करना चाहो तो आप follow कर सकते हो लेकिन competitive exam में क्या होता है कि आप चाहें तो इस तरह से भी direct कर सकते हैं और चाहें तो आपको बस यह देखिए lowest set rule का यूज कर सकते हैं लोकन्स rule का यूज क compound अगर आपको नजर आता है, तो आप सबसे पहले ना, again and again, again and again, longest carbon chain को choose करके देखा करो, यह नहीं कि कोई compound आपको दिया और आप बस शुरू हो गया, चलो, IUPAC name देना है, तो इसी बेखूफ ही नहीं करना है, अब इसे इस question में देखे, किसी भी बच्चे को यह question मिलता है, त फिर वो naming गलत कर देता है, ठीक है, है ना, देखे, मैं बता रहूंगा, किसके बारे मैं है, मैं बात कर रहा हूँ, इसके बारे मैं अच्छा, आप भी सोचिए, देखे, आपकी mobile screen पर यह question है, सोचिए अच्छा हो, है ना, आप क्या सोचेंगे, कि second number पर methyl है, इधर से second number पर ethyl है, तब क्या करेंगे, इधर से digit देंगे, तब कहेंगे, two ethyl, four methyl, और फिर carbon five है, तो क्या कहेंगे, pen ten, ठीक है, यह हो सकता आपकी naming हो, तो मैं कहूंगा, sorry, यह गलत है, फिर वेट करिए, पहले मैं आपको इस question को clear करा रहे हूँ, देखे, यहां, अगर हम आगे चलते ह हैं, तो देखिए, देखिए, second number पर यहां पर methyl radical लगा हुआ है, इधर से चलते हैं, one, two, three, इधर से three number पर यह methyl radical लगा हुआ है, तो natural नेरर कोन है, अरे भाई, नेरर यह है methyl, तो हम डिजिट कि इधर से देंगे, इधर से देखिए, watch, one, that is a two, that is a three, that is a four, that is a five, and that is a six, या यहने की, इस longest carbon chain में हमको six carbon मिल गए, अब आपको क्या करना है, इस बात का ध्यान देखिए, देखिए, two पर methyl radical है, जो की capital M से start होता है, और four पर methyl radical है, जो की capital E से start होता है, तो मैंने आपसे कहा था, कि जो IUPAC naming होती है, वो हमेशा, क्या, आलफा बड़ी कि ला ओर से शिरू करते हैं, देखिए, E for elephant, M for monkey, elephant क्या होगा बड़ी, पेले आएगा, monkey बात में आएगा, ठीक है, चरद शिरू करते है, यहां देखिए, क्या होगा, four ethyl, यह हमने लिखा, four ethyl, ठीक, इसके just बात, हमने hyphen लगाया, फिर two पर methyl radical है, तो मैंने two लिखा, फिर इस तरफ again, hyphen लगाया, और फिर यहां लिखा, methyl, ठीक, उसके just बात, total number of carbon atom कितने है, six, तो उसी के मैं आगे, यहां पर लिखूंगा, hexane, यह देखिए, यह इसकी IUPAC naming हो गई, ठीक है, अभी इस question पर थूड़ी दिर बात हम फिर से आएंगे, सिर्फ समझने के लिए, तब तक आप next question की तरफ चली, देखिए, next question आपके सामने आ चुका है, इस question को आप देखिए, देखिए यहां पर, जो गलती शायद आप कर रहे हो, वो गलती ना हो, इसके लिए मैं इसको repeat कर देता हूँ, मैंने आपसे कहा, कि कोई भी organic compound अगर आपको मिलता है, तो आप हैना, again and again count करके करो, जैसे इसको देखिए आप, one, two, three, four, five, यहने five carbon मिल रहे हैं आपको, one, two, three, four, five, फिर five carbon मिल रहे हैं आपको, one, two, three, four, और four or two किते होते हैं भाई, six, यहने हमको six carbon मिल रहे हैं, तो जब six carbon आपको मिल रहे हैं, तो तोड़ दो ना इस chain को, हैना, यहने कि इस chain को क्या क करेंगा तोड़ दो यहांग हो चैंज कर दू तो अगर हम इसको चैंज करते हैं तो क्या होगा देंखे ज़ड़ा यहाँ पर these three और यह ह staan हो जाए च यहाँ च यहाँ च्व यह तो यह देखिए और je Γ, यह देखिए सी यह और जब यहाँ पर C2 थे तो मैंने इसको 2 carbon को ऐसे break कर दिया valency पूरी करने के लिए पहले CS3 आएगा again CS2 आएगा और फिर मैंने याँ पर इसको CS3 कर दिया अब आप खुद सोचो कि C2H5 को break क्यों किया क्यों कि हमको longest carbon chain choose करना थी इसलिए ठीक चलिए अब हम digit देते हैं डिजिट किदर से देंगे हम 1,2,3 1,2 तो भाई इदर से पास है तो हम longest chain ऐसे choose करेंगे देखिए ज़रा ध्यान से like this yes simple यह देखिए है ना अब डिजिट किदर से देने हैं आपको 1,2 यह दे को second number पर है radical 1,2,3 इदर से 3 पर है तो naturally nearer यह है तो डिजिट हम इदर से देंगे 1,2,3 4,5 and that is a 6 अब देखिए 2 पर radical है और यहाँ पर क्या है 4 पर radical है तो इसकी नमीं क्या करेंगे हम 2,4 और फिर यह होचागा dimethyl है ना और natural total number of carbon atom कितने डियर 6 तो इसको हम लोग बोलेंगे hexane ठीक है अब आपके दिमाग में एक बात चल रहे होगी कि sir इस carbon को आपने तोड़ दिया इसको क्यों नहीं तोड़ा था तो बता देते हैं भाई है ना क्यों नहीं तोड़ा था count करके देखिए 1,2,3,4,5,6 1,2,3,4 और 402 कितने होते हैं 6 तो क्यों तोड़ेंगे क्यों तोड़ेंगे इसको जब इधर से भी same carbon atom नजर आ रहे है और इधर से भी same carbon atom नजर आ रहे है तो भाई और इसको नहीं तोड़ा जाता है ठीक है इसको क्यों तोड़ा इसको break क्यों किया इसने इसको break क्यों है इसमें ज्यादा carbon atom हो रहे हैं खुद देखिए 1,2,3,4,5,1,2,3,4 और 402 कितने होते हैं 6 इसलिए हमने इसको break कर दिया break करके फिर हमने इसकी IPC naming कर दी ठीक है तो यह जो आज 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 जो आपने इस वीडियो में देखा बहुत सिंपल IPC naming थी 9,10,11,12 के बचे easily कर सकते हैं तो यह बहुत सिंपल तरीके से इसको आपके सामने रखा गया है ठीक है थैंक यू